सो जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज की क्लास में corelDRAW के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको अगर Copy करने के कितने वेज हैं, कितने मेथड हैं, सबको हम वन बाय वन करके समझेंगे। तो सबसे पहले एक मैं पेंटागन यहाँ से, सॉरी हेक्सागन मैं यहाँ से इंसर्ट करा लेता हूँ और इसको मैं एक कलर फिल कर देता हूँ। अगर फर्स्ट मेथड की मैं बात कर लूँ तो जैसे ही मैं ऑब्जेक्ट को क्लिक करने के बाद इस पर राइट क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे कट Copy का ऑप्शन आ जाता है। तो मैं जैसे ही Copy पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हो अभी यहाँ पे कुछ इफेक्ट नहीं आया है। तो और राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे पेस्ट का भी ऑप्शन नहीं आता। तो इसके लिए सबसे पहले हमें डी सेलेक्ट करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद अगेन आप देख सकते हो कि यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन आ चुका है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक Copy आपकी जनरेट हो चुकी है। शिफ्ट के साथ यहाँ से अरेंज कर लेते हैं। इसको मैं एक डिफरेंट कलर यहाँ से दे सकता हूँ। और सेम यही प्रोसेस जो है आपकी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद आप एडिट पे जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो Copy Paste का आपको ऑप्शन यहाँ से मिल जाता है। यहाँ से एक बार Copy करने के बाद अगेन यहाँ एडिट पे क्लिक करने के बाद आप पेस्ट करके एक Copy यहाँ से जनरेट करा सकते हैं। तो इसे भी मैं यहाँ से अरेंज कर लेता हूँ। I hope कि ये मेथड आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड मेथड की अगर मैं बात करूँ तो सारे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से मैं सिंपली प्लस की अगर मैं प्रेस कर देता हूँ तो ये हमारी एक Copy जनरेट करके दे देता है। इसको मैं एक बार अरेंज कर देता हूँ। अगेन इसे एक बार समझ लेते हैं। कंट्रोल जी करता हूँ। ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से सिंपली प्लस की को आप प्रेस जैसे ही करते हैं आपकी एक Copy जनरेट करके दे देता है। सिंगल की प्रेस करने के बाद ये Copy भी कर देता है, पेस्ट भी कर देता है, आपको एक Copy बना के दे देता है। इसे आप अरेंज कर सकते हैं। अगर थर्ड ऑप्शन की अगर मैं बात कर लूँ तो अगर सारे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही मैं इसे मूव कराने के बाद कीबोर्ड से मैं Spacebar को साथ ही प्रेस कर देता हूँ तो ये हमारी एक Copy जनरेट करके दे देता है। साथ ही अगर इन सारे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद एक बार अरेंज करने के बाद मैं Spacebar जैसे ही प्रेस करता हूँ ये हमें एक Copy जनरेट करके दे देता है। फोर्थ ऑप्शन की अगर बात कर लें तो फोर्थ ऑप्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यही हमारा सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। मैं पर्सनली खुद इसे सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। जैसे ही मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करने के बाद इसे मूव कराता हूँ, इसे पोजीशन अपनी सेट करने के बाद कि माउस जो है इसे रिलीज़ नहीं करता। लेफ़्ट क्लिक देख रख, देख सकते हो आप कि मैंने लेफ़्ट क्लिक कर रखा है अभी तक और होल्ड भी कर रखा है। यहाँ पे आपको रेक्टेंगुलर बॉक्स में आपको विजिबल हो रहा होगा। तो मैं इसे position सेट करने के बाद जो भी मुझे position सेट करनी है मैं position सेट कर लेता हूँ।
तो उससे पहले मुझे लेफ़्ट क्लिक रिलीज़ नहीं करना है, साथ ही मुझे राइट क्लिक करना है माउस से, उसके बाद मुझे लेफ़्ट क्लिक रिलीज़ करना है। तो आप देख सकते हो मेरी एक Copy यहाँ से जनरेट हो जाती है। इसको एक बार फिर से समझ लेते हैं। तो मैं सारे object को एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ और इनको एक बार position दे देता हूँ। Position देने के बाद मैं राइट क्लिक करता हूँ, तब तक मेरा साथ ही लेफ़्ट क्लिक भी होल्ड पे है। एंड राइट क्लिक करने के बाद मैं इसे जैसे ही रिलीज़ करता हूँ ये मेरी एक Copy जनरेट करके दे देता है। आई होप गाइस सारे मेथड आपको समझ में आ चुके होंगे। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.